हेलो फ्रेंड्स, अपनी LT English सीरीज के अंतर्गत आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं John Milton की एक बड़ी ही पॉपुलर पोएम जो सॉनेट फॉर्म में लिखी गई है और जिसका टाइटल है फ्रेंड्स On His Blindness. और Blindness कहते हैं अंधेपन को, यानी उसके अंधेपन पर। पोएम की कुछ बैकग्राउंड पे बैकग्राउंड की हम बात कर लेते हैं फ्रेंड्स। देखिए, अगर पोएम की इसकी बात करें तो सॉनेट फॉर्म में है और ये जो सॉनेट है ये कौन सी सॉनेट है, ये है पेट्रार्कन सॉनेट। पेट्रार्कन टाइप की ये सॉनेट है। और जो पेट्रार्कन सॉनेट है, अब इसकी अगर राइमिंग स्कीम की अगर हम बात करें फ्रेंड्स इस पर्टिकुलर सॉनेट की, तो ये है A B B A, A B B A, C D E और सी डी ई। ये इसकी राइमिंग स्कीम है। और मोस्टली जो पेट्रार्कन सॉनेट्स हैं वो John Milton ने लिखी, जिनको इटालियन सॉनेट भी कहा जाता है। अगर इस सॉनेट की बात करें On His Blindness की, तो ये जो लिखी गई फ्रेंड्स ये सोलह सौ बावन में लिखी गई, लेकिन कुछ सोर्सेज बताते हैं कि ये सोलह सौ बावन की जगह सोलह सौ पचपन में लिखी गई। हालांकि अगर हम इसके पब्लिकेशन की बात करें तो ये जो फर्स्ट टाइम पब्लिश हुई थी, पब्लिश हुई थी मिल्टन्स 1673 पोएम्स, ये एक टाइटल था मिल्टन्स sixteen seventy three, 1673 पोएम्स, यानी सोलह सौ तिहत्तर पोएम्स। क्लियर फ्रेंड्स? और ये जो टाइटल आप देख रहे हैं On His Blindness, ये टाइटल John Milton ने नहीं दिया, खुद ने नहीं दिया। एक्चुअल में जब सॉनेट होती है, कोई भी सॉनेट मोस्टली जो उसकी फर्स्ट लाइन होती है उससे पहचानी जाती है। तो ये जब फर्स्ट टाइम पब्लिश हुई तो ये अपनी जो फर्स्ट लाइन थी इसकी, when I consider how my light is spent, इससे पहचानी जाती थी या फिर नंबर से जानी जाती थी। लेकिन इस टाइटल को एक ऑथर रहे टॉमस न्यूटन, थॉमस न्यूटन ने उनका एक 1761 एडिशन था ऑफ मिल्टन्स पोएट्री, यानी 1671 एडिशन ऑफ मिल्टन पोएट्री, उसमें फर्स्ट टाइम इन्होंने ये जो टाइटल है ये दिया इस सॉनेट को। क्लियर फ्रेंड्स? तो दो तीन बातें हमने सीखी अभी बैकग्राउंड में, क्या-क्या सीखा। ये जो सॉनेट है ये कैसी सॉनेट है, पेट्रार्कन सॉनेट है। इसका हमने राइमिंग स्कीम ली इसकी A B B A, A B B A, C D E और सी डी ई। इसके बाद ये जो टाइटल है ये इन्होंने मिल्टन ने खुद नहीं दिया, ये टाइटल दिया था थॉमस न्यूटन ने 1761 में। और अगर सोनेट की इसकी राइटिंग पब्लिकेशन की बात, इसकी पब्लिश्ड ईयर की बात करें तो ये पब्लिश हुई थी मिल्टन्स 1673 पोएम्स में, और ये कंपोज की गई थी 1652 और 1655। दो सोर्सेज हैं, कुछ कहते हैं 1652 है, बावन वाले ज़्यादा हैं, और कुछ सोर्सेज कहते हैं 1655 के बीच लिखी गई थी। क्लियर? हालांकि जहाँ एम्बिग्यूटी होती है इस तरह की, तो उसमें क्या होता है, जो ज़्यादा सोर्सेज कहते हैं उसको आपको फॉलो करना चाहिए। यानी 1652 जो है ये आप मान के चलें कि 1652 में लिखी गई। चलिए अब इसको हम एक्सप्लेन कर लेते हैं। और देखिए पोएम यहाँ पे एक्चुअल में है क्या, ये एक डिवाइन मैसेज ये देती है टू द सफरिंग मैनकाइंड, सब मैनकाइंड को, सफ़र करती हुई मैनकाइंड को कि they should have faith in God, कि उन्हें ईश्वर में आस्था रखनी चाहिए। ये, ये जो सोनेट है एक मैसेज देती है। और यहाँ ये जो सोनेट है ये एक्चुअल में एक पर्सनल ग्रीफ है पोएट का, पर्सनल ग्रीफ, व्यक्तिगत एक दुख है। और दुख क्या है कि मिल्टन की जो ब्लाइंडनेस है वही दुख है। और आप जानते हैं कि 44 की एज में मिल्टन कंप्लीटली ब्लाइंड हो गए थे। क्लियर? यानी 1608 में वो पैदा हुए और एट द ईयर 1652, 44 साल की एज थी, 1652 में बात करें तो वो कंप्लीटली ब्लाइंड हो गए थे। तो उसी ग्रीफ को यहाँ उन्होंने बताया है। क्लियर फ्रेंड्स? चलिए एक्सप्लेन कर लेते हैं टेक्स्ट को। When I consider how my light is spent ere half my days in this dark world and bide, and that one talent which is death to hide, lodged with me useless, though my soul more bent.
देखिए फर्स्ट लाइन पे आते हैं, व्हेन आई कंसीडर, कि जब मैं देखता हूँ, कंसीडर कहते हैं देखना, समझना, जानना। और जब मैं ये देखता हूँ, समझता हूँ, क्या समझता हूँ, how my light is spent, कि किस प्रकार से मेरा जो प्रकाश है वो ख़त्म हो गया। और यहाँ लाइट की बात कैसी लाइट की हो रही है, यहाँ अपनी आईसाइट की बात कर रहे हैं, अपनी जो दृष्टि है उसकी ये बात कर रहे हैं कि किस प्रकार से मेरी आँखें चली गई, किस प्रकार से मेरा जीवन अंधकार में हो गया, किस प्रकार से मेरा जो प्रकाश है, जो ईश्वर ने मुझे आँखें दी थी, वो चली गई हैं। क्लियर हुई first line. Ere half my days, और एर का मतलब है before, before half my days, और मेरे आधे दिन से भी पहले, मेरे आधी उम्र से भी पहले। अमूमन एक आदमी की एज उन दिनों सौ साल मानी जाती थी, सौ में आधी हो गई पचास, पचास साल से पहले ही अंधा हो गया आदमी। तो इस बात को कह रहे हैं कि जब मैं देखता हूँ कि आ, मेरी आधी उम्र से भी पहले मेरी जो रोशनी है वो चली गई है, in this dark world and wide, और ये संसार मेरे लिए क्या हो गया, अंधकार से भरा हुआ हो गया और विस्तृत हो गया, बड़ा हो गया। आपकी आँखें होती हैं तो आपको दूरी दूरी नहीं लगती, लेकिन जब आपकी आँखें नहीं होती तो आपसे कहा जाए आप सौ मीटर चल लो तो सौ मीटर भी ऐसा लगता है पता नहीं कितनी डिस्टेंस आपको कवर करनी है। तो ये संसार अंधा हो गया, ये जो संसार है ये विस्तृत हो गया और ये डार्क हो गया। और इस डार्क और विस्तृत संसार में, इस अंधकार युक्त और विस्तृत संसार में, and that one talent which is death to hide, और मेरे पास एक ही टैलेंट था, which is death to hide, जो मृत्यु मुझसे छीन लेगी। क्लियर? और वो टैलेंट क्या था? लॉस्ट विद मी यूजलेस, वो मेरे पास कैसा बन गया टैलेंट, वो यूजलेस हो गया। और यहाँ वो टैलेंट की बात कर रहे हैं, उनके पास एक टैलेंट था और वो टैलेंट क्या था फ्रेंड्स? वो टैलेंट था कंपोजिंग पोएम्स, पोएम्स को लिखने का टैलेंट। क्लियर? यानी जो टैलेंट था मेरे पास, जो कविता लिखने का टैलेंट था, कविता करने का टैलेंट था, पोएट्री का जो टैलेंट था वो यूजलेस बना रहा, यानी मेरा पोएटिक टैलेंट जो है वो यूजलेस बना रहा। क्यों बना रहा? क्योंकि अब आदमी ब्लाइंड हो गया तो वो उस टैलेंट को कैसे यूज़ करे। और वो जो टैलेंट है which is death to hide, जो टैलेंट मुझसे मृत्यु छीन लेगी। अब देखिए यहाँ एक चीज़ आप नोटिस कीजिए कि जो टैलेंट है यहाँ टी कैपिटल यूज़ किया है ऑथर ने। एक्चुअल में यहाँ वो एक ऐसे टैलेंट की बात करते हैं जो टैलेंट एक रेफरेंस वो देना चाहते हैं। बाइबल में एक बुक है मैथ्यू, और मैथ्यू में एक जगह वो लाइन 14 से 30 के बीच में एक टैलेंट का जिक्र करते हैं, और उस टैलेंट में क्या है कि एक मास्टर है, उसके थ्री सर्वेंट हैं, वो उन तीनों को कुछ कॉइन्स देता है, यानी कुछ सिक्के देता है वो टैलेंट के रूप में एक जर्नी पे जाने से पहले। वो पहला वाला जो सर्वेंट है उसको देता है फाइव कॉइन्स, यानी पाँच सिक्के, दूसरे को दो सिक्के, और जो तीसरा सर्वेंट है उसको देता है वो एक सिक्का। एक सिक्का समझ लीजिए, एक एबिलिटी समझ लीजिए आप, क्लियर। और वो कहता है कि जाओ और अपनी जो योग्यता है, तुम्हारा दिमाग है, उसके अकॉर्डिंग इनको अपने कॉइन्स को खर्च करके आ जाओ। तो पहला सर्वेंट जाता है, जो फाइव कॉइन्स हैं उनको व्यापार में लगा देता है और उनको डबल कर लेता है। दूसरा सर्वेंट जाता है और वो भी व्यापार में लगा लेता है और वो भी उनको डबल कर लेता है। कितने कॉइन्स मिले थे सेकंड सर्वेंट को? टू कॉइन्स। लेकिन जो थर्ड सर्वेंट है, थर्ड सर्वेंट अपने टैलेंट को क्या कर देता है, वो अपना सिक्का लेता है और मिट्टी के अंदर उसको दबा देता है, छिपा देता है। मास्टर लौट आता है, जब मालिक आता है वो कहता है भाई लाओ अपना अपना जो टैलेंट है जो मैंने दिया था तुम्हें वो रिटर्न कर दो। तो वो पहले और दूसरे सर्वेंट की वो क्या करता है, प्रशंसा करता है। प्रशंसा क्यों करता है भाई? टैलेंट दिया उन्होंने, उसको डबल कर दिया। लेकिन जो थर्ड सर्वेंट था जिसने टैलेंट को यूज़ नहीं किया, उसको मास्टर, उसको ईश्वर क्या करता है, चाइड करता है, डांटता है। तो मिल्टन यहाँ कह रहे हैं कि मेरी जो कंडीशन है वो भी उस थर्ड सर्वेंट के समान है जिसको ईश्वर ने डांटा था। बात क्लियर हो गई फ्रेंड्स? ये यहाँ एक रेफरेंस देना चाह रहे हैं कि मैं भी उस थर्ड सर्वेंट के समान हूँ, क्योंकि मेरे पास जो टैलेंट है वो क्या है, वो यूजलेस है। अब मैं उसको यूज़ कैसे करूँगा। और आगे वो कहते हैं, ये चाइल्ड वाली बात आती है, देखिए यहाँ माई ट्रू अकाउंट, चलिए अभी एक्सप्लेन करेंगे इसको, रिटर्निंग चाइल्ड, बिल्कुल सेम रेफरेंस जो मैथ्यू में दिया वही रेफरेंस वो यहाँ दे रहे हैं। क्लियर फ्रेंड्स? चलिए बढ़ जाते हैं आगे। Which is dead to hide lodged with me useless, वो टैलेंट मेरे पास यूजलेस बना रहा, though my soul more bent to serve there with my maker. यद्यपि मेरी जो आत्मा है, सोल है, वो चाहती थी कि उस टैलेंट से क्या करूं, to serve there with my maker, अपने सृष्टा की, अपने ईश्वर की मैं स्तुति करूं, and present my true account, और अपना एक सच्चा लेखा जोखा ईश्वर के समक्ष मैं प्रस्तुत करूं।
क्लियर? बात समझ में आई कि मैं एक सच्चा लेखा जोखा प्रस्तुत करूं, मैं ईश्वर की स्तुति करूं, और मेरी आत्मा ये सोचती थी, मेरी आत्मा ये चाहती थी कि मैं ईश्वर की स्तुति करूं। लेस्ट, ऐसा ना हो कि ही रिटर्निंग चाइड, कि अंतिम समय में वो मुझे चाइड करे, वो मुझे डांटे। और ये रेफरेंस क्या है चाइड वाला, वो बिल्कुल वो रेफरेंस है जो मैथ्यू से John Milton ने लिया है। जिस प्रकार से उसको चाइड किया, उस थर्ड सर्वेंट को चाइड किया, अपने पोएटिक, अपने जो टैलेंट दिया था ईश्वर ने उसको यूज़ ना करने के कारण, तो वो कह रहे हैं कि मुझे भी, मैं अपने टैलेंट को यूज़ नहीं कर सकता क्योंकि मैं अंधा हो गया हूँ, तो ऐसा ना हो कि मुझे अंतिम समय में ईश्वर की डांट खानी पड़े। Doth God exact day labour light denied? I fondly ask. एक मूर्खता भरा प्रश्न, वो कहते हैं आई फॉन्डली आस्क, मैं मूर्खता भरा एक प्रश्न पूछता हूँ अपने आप से, और वो क्वेश्चन क्या है कि doth God exact day labour, कि शायद भगवान डे लेबर, दिन में किए जाने वाले कार्य मुझसे चाहते थे, लाइट डिनाइड, इसीलिए मेरी जो लाइट है वो उन्होंने छीन ली, इसलिए मुझे अंधा बना दिया। क्यों? क्योंकि जब आप लाइट दिन में होते हैं तो जो आंखों से देख पाते हैं वो काम आप कर लेते हैं, रात में तो अंधे ही हो जाते हैं क्योंकि अंधेरा होता है, दिखाई नहीं देता। तो शायद मुझसे वो दिन में किए जाने वाले कार्य चाहते थे, ऐसा ईश्वर सोचते थे, और इसी कारण उन्होंने जो है मुझे मेरी जो रोशनी है वो छीन ली। आई फॉन्डली आस्क, ऐसा मूर्खता भरा प्रश्न मैं पूछता हूँ, but patience to prevent that murmur soon replies, लेकिन पेशेंस टू प्रिवेंट, लेकिन मेरा धैर्य मुझे रोक देता है, और धैर्य रोक रहा है। देखिए फिगर स्पीच भी आपको यहाँ एक दिखाई दे रही है, पेशेंस टू प्रिवेंट, पेशेंस है धैर्य, धैर्य रोक रहा है, इट मीन्स धैर्य को यहाँ ऑथर ने क्या किया है, पर्सोनिफाई कर दिया है कि धैर्य आता है मेरे ऊपर और मुझे रोकता है, और क्या कहता है, प्रिवेंट that मर्मर, उस बड़बड़ाहट को जो मैं बड़बड़ा रहा हूँ उसको कह, उसको रोकने को कहता है। क्लियर? और वो बड़बड़ाहट रोकने को कहता है, क्या मुझे जब एक जवाब मिलता है, soon replies God doth not need either man's work or his own gifts. देखिए लेते हैं लाइन कि मैं मूर्खता भरा प्रश्न पूछता हूँ कि शायद ईश्वर मुझसे दिन में किए जाने वाले कार्य चाहते थे, इसलिए उन्होंने मेरी जो रोशनी है वो छीन ली, लेकिन धैर्य मुझे रोक देता है। And that murmur soon replies, और वो बड़बड़ाहट जवाब देती है। और मरमर सून रिप्लाईज, यहाँ देखिए एक फिगर स्पीच और आपको मिल जाती है, मरमर, मरमर क्या होती है, साउंड होती है, तो यहाँ फिगर स्पीच आपको मिल जाती है ओनोमेटोपोई। क्लियर? पेशेंस में मिल जाती है पर्सोनिफिकेशन।
और क्या रिप्लाई मिलता है मुझे कि God doth not need either man's work or his own gifts, कि ईश्वर को नहीं चाहिए थे क्या ना तो आदमी के काम और ना ही उसके गिफ्ट्स, कि यानी ईश्वर को नहीं चाहिए, ईश्वर तो देने वाला है, उसने जो गिफ्ट्स हमें दे दिए हैं वो हमारे गिफ्ट नहीं चाहता, वो नहीं चाहता कि जो उसने हमें जो दिया है वो हमसे वापस ले ले। यानी he feels God does not need any man's work, कि ईश्वर को आदमी का कोई काम नहीं चाहिए। He never ask for the gifts which he has given to man, उसे वो गिफ्ट भी नहीं चाहिए जो उसने आदमी को दिए हैं। God never comes to ask for work, किसी काम को जो काम ईश्वर हम करते हैं ईश्वर वापस नहीं चाहता, वो गिवर है वो रिसीवर नहीं है, हमेशा दाता होता है। ईश्वर के लिए हम कहते हैं दाता, दाता राम, तो दाता है वो तो देने वाला है, वो लेने वाला नहीं है, उसको कुछ नहीं चाहिए। बात क्लियर है? हु बेस्ट, आगे बढ़ते हैं friends. Who best bear his mild yoke they serve him best. देखिए योक, योक कहते हैं, माइल्ड कहते हैं फ्रेंड्स लाइट, हल्का, और योक कहते हैं जुआ, और जुए से मतलब यहाँ है बर्डन। और एक्चुअल में योक क्या होता है, जो अपने हल में चलते हुए बैल देखे होंगे, उनके कंधे पर एक जुआ रखा रहता है जो उन्हें जुए से कनेक्ट करके आगे आप चलाते हैं क्या हल, तो उस जुए को कहते हैं योक। यानी एक यहाँ बर्डन के लिए यूज़ किया है कि जो ईश्वर ने हमें बर्डन दिया है, जो हमें जिम्मेदारी दी है, who bear his, who best bear his mild yoke, कि जो उस जिम्मेदारी को, जो उस बर्डन को सहन करते हैं, सबसे अच्छे तरीके से सहन करते हैं, दे सर्व हिम बेस्ट, वे उसके सबसे अच्छे सेवक होते हैं। कि ईश्वर ने हमें जो जिम्मेदारी दी है, हमें कुछ नहीं करना, हमें तो उस जिम्मेदारी को सहन करना है। और अगर हम उस जिम्मेदारी को का निर्वहन कर रहे हैं, उस जिम्मेदारी को सहन कर रहे हैं, जो हार्डशिप हमें दी है ईश्वर ने उसको हम बियर कर रहे हैं, तब हम क्या कर रहे हैं, ईश्वर की सेवा कर रहे हैं। बात है क्लियर कि हम सच्चे वर्शिपर हैं। सबसे अच्छे वर्शिपर तभी है जब हम कोई शिकायत नहीं कर रहे और जो ईश्वर ने हमें दुख दे दिया, जो ईश्वर ने हमें बर्डन दे दिया, उसको हम सहन कर रहे हैं। क्लियर? यानी एक व्यक्ति को हर हार्डशिप में क्या रहना चाहिए, खुश रहना चाहिए, हर हार्डशिप को खुशी खुशी सहन करना चाहिए। ये मैसेज यहाँ इस पोएम के माध्यम से वो देना चाह रहे हैं।
लाइन क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। हिज स्टेट इज किंगली, कि उनका जो राज्य है, एक राजा का जो राज्य है, एक राजा का जो राज्य होता है उसके समान ईश्वर का राज्य है। हिज स्टेट इज किंगली, यानी जो ईश्वर है वो क्या है, वो उनकी जो पोजीशन है वो एक एक किंग के समान है। God's position, position is like a king. और वो क्या है वास्तव में, तो वो राजाओं के भी राजा होते हैं। ईश्वर को क्या कहा जाता है? राजाओं के भी राजा। और thousands at his bidding speed, bid कहते हैं आदेश पाना, इच्छा, और हजारों उनकी इच्छा पाकर उनका आदेश पाते ही दौड़ पड़ते हैं। कौन दौड़ पड़ते हैं? कि ईश्वर तो एक राजा के समान है और हजारों लाखों देवदूत एंजल्स उनकी सेवा में तैयार हैं। वो हमेशा ईश्वर के कमांड का वेट करते हैं कि कब ईश्वर कमांड दे और कब हम दौड़ पड़े। क्लियर? और वो कहाँ दौड़ पड़ते हैं? They and post on land and ocean without rest. और बिना रुके वो लैंड पर और ओशन पर, यानी ज़मीन पर और ओशन पर, without taking any rest they post over land and ocean. कि वो दौड़ पड़ते हैं, कहाँ दौड़ पड़ते हैं? ज़मीन पर और समुद्र में, बिना किसी भी रेस्ट को किए हुए। कौन? देवदूत, हजारों देवदूत, और वो देवदूत जो ईश्वर की सेवा में खड़े हुए हैं। बात क्लियर है फ्रेंड्स? यानी हजारों देवदूत खड़े हैं ईश्वर की सेवा में, जैसे राजा की सेवा में हजारों नौकर चाकर खड़े होते हैं, और वो उसका आदेश पाते ही ज़मीन पर और समुद्र में बिना थके बिना रुके वो दौड़ पड़ते हैं। लेकिन ये जो मौका है सबको नहीं मिलता। हाँ, सारे एंजल्स ऐसे नहीं होते जिनको आदेश मिले, तो कुछ ऐसे भी होते हैं जो खड़े रहते हैं और अपनी बारी आने का वेट करते रहते हैं। और ये लास्ट लाइन बड़ी ही पॉपुलर लाइन हो गई है friends, they also serve who only stand and wait. एक फेमस कोट बन गई है। दे ऑल्सो सर्व, कि वे भी सेवा करते हैं, who only stand and wait, जो केवल खड़े हैं और अपनी बारी का वेट कर रहे हैं, जो इस बात का वेट कर रहे हैं कि ईश्वर कब हमको आदेश दे और कब हम ईश्वर के आदेश का पालन करें। क्लियर? यानी उनकी जो रेडीनेस है to serve God is also a kind of his service. जो उनकी तत्परता है वो भी एक सेवा है, ईश्वर की सेवा के समान ही है। Means they are equally true worshipper, वो बराबर बिल्कुल सच्चे वर्शिपर हैं, जो सेवा कर रहे हैं, जो ईश्वर का आदेश पाकर दौड़ रहे हैं बिडिंग स्पीड, वो और जो वेट कर रहे हैं वो दोनों ही इक्वल हैं, क्योंकि वो भी खड़े हैं, अपनी क्यू में खड़े हैं, वेट कर रहे हैं अपने टर्न का। क्लियर बात?
आई थिंक ये टेक्स्ट बढ़िया से समझ में आया होगा सोनेट का। तो चलिए फ्रेंड्स, लेक्चर कैसा लगा अपनी राय ज़रूर दें, तैयारी करते रहिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में आगे नए टेक्स्ट को एक्सप्लेन करते हुए। Now thanks for watching this video.